हिंदी दिवस पर बोले अक्षे उस भाषा का हमेशा समान करो जिसमें तुम सपने देखते हो 14 सितंबर को हर साल देश भर में हिंदी दिवस मनाया जाता है इस मौके पर कई से लेबस अपने प्रशंसकों को शुबकाम नाय दी रहे हैं अक्षे कुमार ने भी इस मौके पर फैंस के सामने अपनी बात रखी है अक्षे ने हिंदी में ट्वीट करते हुए बताया कि सभी को उस भाषा का समान जरूर करना चाहिए जिसमें वे सोचते हैं और सपने देखते हैं अक्षे ने ट्वीट करते हुए लिखा मेरे माता पिता ने मुझे हमेशा सिखाया कि उस भाषा का सदा समान करो जिसमें तुम सोचते हूँ और सपने देखते हो मेरे लिए वो भाषा हिंदी है जीवन में मेरे सपने हिंदी फिल्मों के माध्यम से ही सच हुए हिंदी में अपने विचारों को अभिव्यक्तिकर पाने पर मुझे कर्व है हिंदी दिवस की शुबकाम नाए गौर तलब है कि 14 सितंबर 1949 को सम्विदान सभा ने एक मत से निर्ण लिया था कि हिंदी भारत की राजभाशा होगी पहली बार हिंदी दिवस 14 सितंबर 1935 को मनाया गया प्रोफेशनल फ्रंट पर बिजी हैं अक्षय वरकट फ्रंट की बात करें तो अक्षय फिलहाल अपनी फिल्म बेल बॉटम की शूटिंग में बिजी है इसके अलावा उनकी फिल्म लक्षमी बॉब जल्द ओटीटी प्लेटपॉर्म डिजनी होट स्टार पर रिलीज होने जा रही है इस फिल्म को लेकर खबरें ऐसी भी थी कि फिल्म के मेकर्स अब थेटर्स के खुलने का इंतजार कर रहे हैं और इस फिल्म को ओटीटी प्लेटपॉर्म से एक बार थेटर्स रिलीज के लिए तयार किया जा रहा है अलागी ये खबर अफवाह साबित हुई और लक्षमी बॉब ओटीटी प्लेटपॉर्म पर नवंबर महीने में रिलीज हो सकती है इसके अलावा अक्षय फिल्म सूर्य वन्शी में काम कर रहे हैं इस फिल्म में वे लंबे समय बाद कट्रीना के एप के साथ नजर आएंगे इस फिल्म को रोहित शेटी डारेक कर रहे हैं रोहित शेटी पहली बार अक्षय और कट्रीना के साथ काम कर रहे हैं इस कॉप फ्रेचाईजी फिल्म की रिलीज डेट को लेकर भी मेकर्स ने अब तक कोई कमफरमेशन नहीं दिया है